वहीं भारत सिर्फ टूरिज्म तक ही सीमित है तो ये चीन और खुद मालदीव की गलतफहमी है। दरअसल मालदीव भारत के टूरिस्ट पर ही नहीं बल्कि भारत की दवाइयों और भारत के डॉक्टरों पर निर्भर है, जिसकी वजह से अब वहां की आम जनता के अंदर एक डर का माहौल सा बन चुका है। वहीं भारत की तरफ से मेडिकल सप्लाई पूरी तरह से बंद ना कर दी जाए, इसका डर अभी इस छोटे आइलैंड को दिखने लगा है, क्योंकि बड़ी संख्या में मालदीव के लोग भारत में ट्रीटमेंट के लिए आते हैं। यही नहीं, भारत में ट्रीटमेंट बाकी देशों के मुकाबले सस्ता है। यही वजह है कि मालदीव ही नहीं बल्कि दुनिया के डेवलप्ड देशों में से भी लोग भारत में ट्रीटमेंट के लिए आते हैं। बात करें अगर डेटा की तो हाल के वर्ष में भारत Medical tourism के लिए एक प्रमुख केंद्र के रूप में उभरा है। यही यही वजह है कि भारत को दुनिया के शीर्ष छः मेडिकल वैल्यू ट्रैवल डेस्टिनेशन के रूप में माना जाता है, जिसमें भारत के दिल्ली, चेन्नई, मुंबई और कोच्चि Medical treatment के लिए टॉप पर हैं। यही वजह है कि Medical treatment के लिए अठहत्तर देशों से हर साल लगभग दो मिलियन से ज़्यादा मरीज आते हैं। फिलहाल भारत की ये इंडस्ट्री छः से आठ बिलियन डॉलर के आसपास की है, जिसके दो हज़ार छब्बीस तक सरकार द्वारा समर्थित तेरह बिलियन डॉलर पहुंचने की उम्मीद है, जिसमें श्रीलंका, बांग्लादेश, नेपाल, मालदीव, Indonesia, Kenya, Australia, Canada, खुद चीन, रूस, ब्रिटेन और यहाँ तक कि अमेरिका शामिल है। इससे आप आधी नहीं पूरी बात समझ गए होंगे कि भारत नाम का नहीं है, भारत के कारनामे ऐसे हैं जिसकी अब दुनिया को भी ज़रूरत है। वहीं चीन पहुंच के मालदीव को सब अपना सा लग रहा होगा, पर वो ये भूल चुका है कि मालदीव दो हज़ार पचास आते आते अस्सी से पिचासी प्रतिशत तक समुद्र में समा चुका होगा। अगर वो भारत से बनाकर चलता है तो भविष्य में भी उसके पास कुछ ऑप्शन तो बचे होंगे। वहीं आप ये तो जानते होंगे कि द्वीपीय देश होने के कारण सुनामी एक बड़ा संकट बन जाता है, जिसमें श्रीलंका से पास भारत है। वहीं ईरान, सऊदी, तुर्की, चीन की तो गिनती ही ना करें, क्योंकि जब आपदा आएगी तो कौन सबसे पहले पहुंचेगा? मालदीव के हिसाब से तो वहां पहले चीन पहुंचेगा, पर आप सब समझदार हैं। वहीं आप देखिए, पिछले साल फरवरी में जब तुर्की ने विनाशकारी भूकंप का सामना किया था तो मुस्लिम देशों की मदद से पहले भारत ने Operation Dost लॉन्च कर दिया था, तब चीन नहीं पहुंचा था। तो जब भारत इतनी दूर पहुंच गया तो आप समझ सकते हैं भारत के इन सब में स्वार्थ कहीं नहीं था। भारत मानवता के खातिर जल्द से जल्द राहत पहुंचाने में यकीन करता है, पर जो कांड मालदीव ने कर दिया है वो भारतीय और भारतीय कंपनियों का भरोसा खो चुका है, जिसके नतीजे आपको दो से तीन महीनों में दिखने भी शुरू हो जाएंगे। ना तब चीन काम आएगा और ना ही तुर्की।